सब्सक्राइब किजीए India Tours and Entertainment यूटूब चैनल को और यह घंटी भी दबाएए जिस से हमारे अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे और यह बिल्कुल फरी है सब्सक्राइब कीजीए India Tours and Entertainment यूटूब चैनल में आपका फिर से एक भार बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तो मैं हूँ राज और आज मैं आपको ले जाने वाला हूँ बंजारी माता का मंदिर दोस्तो यह बंजारी माता का मंदिर 36 गड़ स्टेट के रायपूर डिस्टिक में इस्तित है राइपूर रेलवे स्टेशन से इसकी दूरी मात्र 8 किलोमेटर है और वहीं राइपूर बस स्टेंड से 10 किलोमेटर अगर आप यहाँ जाना चाहते हैं तो आप सीटी बस से जा सकते हैं या आटो से भी आप जा सकते हैं तो दोस्तो वीडियो स्टाट करने से पहले थोड़ा सा इतिहास जान लेते हैं बंजारी माता के बारे में दोस्तो जहाँ पे ये बंजारी माता का मंदिर इस्तित है या इस्थान एक बंजर जमीन था जहाँ पे लोगों का बहुत ही कम आना जाना होता था तो इस वज़ा से ही इस मंदिर का नाम और माता का नाम मा बंजारी रखा गया है चलिए दोस्तो आज मैं आपको ले चलता हूँ बंजारी माता का मंदिर तो हम बंजारी माता का मंदीर पहुँच गया है मंदीर के बाहर आपको मिलेगा इस प्रकार से अमर सहीद का ये प्रतीक जहां पे जंडा लाराता हुआ मिलेगा आपको और यहां से इंट्रेंस करते हैं बंजारी माता का मंदीर आप अगर नवराक्तिरी में यहां आते हैं तो यह इस थल पूरी तरह से भीड मिलेगा आपको यहां पे नवराक्तिरी में बहुत ही जादा भीड होता है सभी माता के दर्शन के लिए आते हैं यहां पे और यह है बंजारी माता का मंदीर जहां से हम बंजारी माता के दर्शन के लिए इंटर करेंगे इंट माता करेंपे और जुद विका बंज neu आते हैं आते हैं जैंके हैं इंट में लिए खर बंजारी म में लिए से खुदयशन के लिए present a के लिए धुदय उलök उता aquellos खुदय है के लिए चे झेल हैं में और श बंजार प्का करेंगी थाँ, तेल हैं दोस्तों बंजारी माता के दर्षन के बाद आपको मंदीर के बाहर और भी छोटे पड़े बहुत सारे मंदीर और देवी देवताओं के दर्षन आपको मिलेंगे अब यहां जाएंगे तो आपको बंजारेश्वर महाद्यव मिलेंगे यहां से हम उपर जाते हैं तो हमें सीव जी का भव्य मूर्ती देखने को मिलेगा यहां पे सावन में एक अच्छी खासी गीड़ आपको देखने को मिलेगा और ये बंजारी माता के मंदिर के चारों और आपको बहुत अच्छे-च्छे सुवाक के देखने को मिलेंगे आप कभी जब बंजारी मंदिर जाते हैं तो ये सुवाक के जरूर पढ़िएगा आपको बहुत अच्छा लगेगा और ये अभी अभी यहां से एक नया लक्षमन जूला बना है छोटा सा बहुत ही कमाल का है और यहां से जब आगे जाएंगे तो आपको हनुमान जी के दर्सन मिलेंगे इसके नीचे बीच में साई जी का दर्बार बना हुआ है तो मैं आपको वहाँ ले चलता हूँ अब यहां पे आपको तल घर में मिलेंगे भगवान विश्णू और माता लच्मी दोस्तों आप इस वीडियो को इतना सेयर करें इतना सेयर करें कि हर 36 गड़के लोगों के पास ये वीडियो पहुँच जाएं और हर किसी को बंजारी माता की दर्सन हो जाएं दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक करें और इसी प्रकार के और वीडियो चाहते हैं तो अभी मेरा चैनल सस्क्राइब करें मैं मिलता हूँ फिर एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए ठेंक यू